क्या आपने कभी सोचा कि अगर हम A, E, I, O, U से पहले अन का यूज़ करते हैं तो हम A University, A European और A One Rupee Note क्यों कहते हैं? इन सब में भी तो आप देख रहे हैं पहले में U, दूसरे में E, और तीसरे में O का यूज़ हुआ है तो ऐसा क्यों है? क्योंकि हमेशा हमें अधूरी नॉलेज दी गई है गाइज A, E, I, O, U से पहले अन का यूज़ नहीं होता A, E, I, O, U के साउंड से पहले अन का यूज़ होता है लेट्स कंपेर अ यूनिवर्सिटी, अन अम्ब्रेला A, European, Ann, Elf A, One, Rupee note, Ann, Orange यहाँ पे यूनिवर्सिटी में U का साउंड Y, है जो की vowel साउंड नहीं है इसलिए हमने अ का यूज़ किया इसी तरीके से European में E का साउंड Y, है इसी तरीके से O, N, E, One में O का साउंड वह है इसलिए हमने A का यूज़ किया है